यूपी के मुख्य मंत्री योगी आदेतिनात ने आज लखनो पुलिस लाइन में छापा मारा पुलिस लाइन में योगी के पहुँचते ही हरकंप मच गया पुलिस के बड़े बड़े ओफिसर हाफने लगे, दोड़ने लगे पुलिस लाइन में हर तरफ गंदगी दे के योगी भड़क गए ओफिसर्स को डाटा, साफ सफाई की नसियत दी योगी पुलिस लाइन के होस्टेल में भी गए, किचन में गए, अस्तबल में गए ट्रेनी पुलिस वालों से सुविधाओं के बारे में भी सवाल जवाब किये तो आप यह तस्विरे देख रहे हैं जहाँ पर पुलिस लाइन, लखनों के पुलिस लाइन पहुंचे है और चक निरिक्षन करने के लिए योगी आदे तनात और वहाँ पर जब उन्होंने गंदगी देखी, वहाँ पर हाला ठीक नहीं मिले तो उन्होंने वहाँ पर मौझूद जो बड़े आला अधिकारी हैं जिनके उपर जिम्मेदारी है इन सब कामों की उन्हें भी फटकार लगाई और साथी निर्देश दिये हैं कि तुरंथ जो जो खामिया पकड़ी जा रही है उन्हें दुरुस्त किया जाए यही नहीं वो वहाँ पर मौझूद जो मैस है वहाँ पर भी पहुंचे वहाँ पर का भी हाल देखा इसके अलाबा वहाँ पर जो ट्रेनिंग के कि अगरे पानी पड़ा हुआ है जहां जिसके मरजी वहाँ पर जो है वह बेक्ति जो है अपनाओ कर तो उसने उस रूप दिया हुआ है फोड सिलिंग कर देते कम खर्चे में आप इसको भी जूपर से उपर सुख देते हैं यह रूची लेनी पड़ेगी कभी आप लोग स् कंड़ में तो उसको अटवा देना चाहिए ना पर अटवा देना चाहिए नया बेर्क बनाओ उसके तो पर ने बना रहे हैं पर तो बोसे मैं तो मैं प्रस्ताव कई दिनों से मांग रहा हूँ आज कर तो उनी मिला है तो सपाई जगे जगे पानी पड़ा आजा चाहिए तो सब्सक्राइब को रहे हैं तो स्लोगन है लेकिन सबस्ता नहीं है यहां पर कटा होगा पिस यहां पर क्यों पड़ा हुआ हुआ बात करते हैं समधाता रूची कुमार से लखनो समाई साज जगड़े हैं रूची जिस तरह से योगी आदिदनात वहां पर इस बात को इंगित कर रहे थे की लिखा हुआ है बोट पे सवच्छता लेकिन सचमुच में वहां सवच्छता नजर नहीं आ रही है तो यह हाल है पुलिस लाइन का पुलिस वालों के काफी दिनों से यह शिगायत रहती है कि जो नीचे के पुलिस के फोर्स है जो सिपाई है कॉंस्टेबिस हैं उनके रहने के हालात सही नहीं हैं जिस तरह से वो काम करते हैं तो आपकी मंत्री इन पुलिस वालों के हालात देखते को लग्तों में जो पुल आया जाना चाहिए, उन्होंने अफसरों से कहा कि मैं बार बार बजट मांग रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ, पैक्ट बताओ इतना देना है, लेकिन आप लोग बता नहीं रहे हैं, तो जो बुरी हालत पुलिस लाइन की, जिस तरह से पुलिस के लोग काम करते हैं, वो अजमत् ही है, कॉस्ट्रेबल से उनको उमीद बंदे है कि शयाद आने वाले दिनों में उनके रहने की और काम करने की वर्ष्टा कुछ रहतर हो पाएगी, जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका,